Yes students, now move on to the examples of worksheet 4. Okay, worksheet 4 के अब हम एग्जाम्पल एक बार ही रिवाइज कर लेते हैं सो that हमको अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ओके, तो बेटा स्टोरी टेलिंग सम्स हैं ये, तो स्टोरी टेलिंग सम्स को समझने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करना है। ओके, तो आपने क्वेश्चन को टू टाइम्स रीड करना है and also focus on the keywords. आपने कीवर्ड के ऊपर भी फोकस करना है कि क्या वर्ड लिखा जा रहा है क्वेश्चन में, क्या पूछा जा रहा है, टोटल है, इन ऑल, ऑल, या फिर कोई लेफ्ट वर्ड लिखा है, लेस देन। ओके, तो इन वर्ड्स के थ्रू बेटा हम ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पे क्या ऑपरेशन लगने वाला है। ओके, टोटल के लिए total, sum, all, in all, यहाँ पे हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं। और जहाँ पे लेस देन लिखा हो, लेस, लेफ्ट, तो यहाँ पे बेटा हम सब्ट्रैक्शन का ऑपरेशन लगाएँगे। तो एक बारी क्वेश्चन को देखिए ध्यान से, आपको अच्छे से समझ में आएगा। A shopkeeper had 32 kg 500 gram of apples. एक शॉपकीपर है यानी कि एक दुकानदार है जिसके पास कितने सेब हैं, 32 kg 500 ग्राम, ये क्वांटिटी आपको गिवन है। ठीक है, दुकानदार के जो, दुकानदार के पास जो एप्पल्स हैं उसकी ये क्वांटिटी गिवन है। नाउ कॉमा, अगली लाइन स्टार्ट होती है, 25 kg 225 gram of orange. संतरे कितने हैं, 25 kg 225 ग्राम, इतनी क्वांटिटी प्रेजेंट है ऑरेंज की दुकान में। एंड 9 kg 710 gram of pears, pears आपको पता है, ठीक है, जिसको हम हिंदी में नाशपाती बोलते हैं। इसकी क्वांटिटी कितनी गिवन है दुकान पे, seven, sorry nine K G seven hundred ten gram in his shop. ठीक है, तो ये सारे के सारे फ्रूट्स जो हैं, इतनी क्वांटिटी बता दी कि इतनी क्वांटिटी पड़ी हुई है शॉप पे फ्रूट्स की। ठीक है, ऑरेंज की, एप्पल की और पियर की। What is the total quantity of fruit in his shop. बेटा यहाँ पे लिखा है what is the total quantity of fruit in his shop, यानी कि टोटल, यानी कि आपसे सम कह रहा है वो कि टोटल बताइए, ऐड करके बताइए कि कितनी क्वांटिटी है फ्रूट की उसकी शॉप में, उसकी दुकान पे। ओके, तो यहाँ पे एडिशन का ऑपरेशन लगेगा। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, स्टेटमेंट भी तो लिखनी है। ठीक है, क्योंकि स्टोरी टेलिंग सम्स कर रहे हैं तो स्टेटमेंट हम पहले लिखेंगे। तो क्वांटिटी ऑफ एप्पल, बेटा यहाँ पे वर्ड यूज कर रहे हैं क्वांटिटी ऑफ। अब जब भी हम मार्केट में जाते हैं फ्रूट खरीदने, क्या आप ऐसे बोलते हो कि टेन एप्पल्स का प्राइस बता दीजिए, आपने कभी सुना हो किसी से? ठीक है, ऐसे तो कभी नहीं होता। या फिर फाइव एप्पल्स का प्राइस बता दीजिए, ऐसे तो नहीं होता। हमेशा आप क्या पूछेंगे, या आपने किसी को और को देखा होगा या आप, आपके मम्मी पापा, वो क्या पूछते हैं, कितने केजी एप्पल्स, यानी कितने किलो हैं, कितने किलो के हैं।
ठीक है, वो प्राइस पूछेंगे, मतलब कि कितना, कितना प्राइस है इस एक किलो एप्पल का, या फिर कितना प्राइस है एक किलो ऑरेंज का। ठीक है, वो यही पूछते हैं, यानी कि किलो के अकॉर्डिंग उसको खरीद रहे हैं, किलो या किलोग्राम। तो यहाँ पे इसीलिए यहाँ पे यूज किया गया है वर्ड क्वांटिटी। तो क्वांटिटी ऑफ एप्पल्स कितना हो जाएगा, इक्वल टू थर्टी टू के जी और फाइव हंड्रेड ग्राम। तो ये मैंने आपको पहले भी बताया था, किलोग्राम का पार्ट अलग लिखेंगे और ग्राम वाला अलग। Okay, now quantity of orange कितना था, ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे गिवन भी है, देखिए फिगर में, ट्वेंटी फाइव के जी टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव ग्राम। और quantity of pear equal to nine के जी सेवन हंड्रेड टेन ग्राम। अब हम इसको क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ऐड करना बेटा आपको आता ही है, ठीक है, आप इजीली ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। और एक बात और मैं आपको बताऊं, यहाँ पे नाइन जो है बेटा वो आपका यहीं पे आएगा फाइव के नीचे, आप टू के नीचे नहीं लिख सकते नाइन को, क्योंकि नाइन जो है वो वंस प्लेस का डिजिट है, वंस प्लेस का नंबर है, तो आप इसको सेकंड प्लेस पे नहीं रखवा सकते, यानी कि टेंस प्लेस पे नहीं लिख सकते आप। तो इसका आपने ध्यान देना है, फाइव के नीचे ही नाइन आएगा, टू के नीचे मत लिख देना, ठीक है, सारा क्वेश्चन गलत हो जाएगा फिर। एडिशन आप आराम से कर सकते हैं। नाउ एग्जाम्पल टू देखिए, John's mother used twenty eight K G seven hundred gram of ghee. ठीक है, जो जॉन की मदर है, जॉन्स मदर यानी कि जो जॉन की मदर है, माँ है, वो क्या कर रही हैं, यूज करती हैं घी। यूज करना मतलब कि वो यूज कर रही हैं उसको ट्वेंटी एट के जी सेवन हंड्रेड ग्राम। कितना, कितनी क्वांटिटी है, ट्वेंटी एट के जी सेवन हंड्रेड ग्राम ऑफ घी। ठीक है, इतनी क्वांटिटी यूज कर रही हैं घी की, out of a container of five, uh, fifty K G of ghee, यानी कि ये पूरा का पूरा कंटेनर जिसको हम हिंदी में बोलते हैं टीन या पीपा, ठीक है, आम भाषा में इसको यही बोलते हैं। ठीक है, एक और वर्ड यूज करते हैं कनस्तर। ठीक है, तो ये है कंटेनर घी का, और इसके अंदर कितना किलो घी आ रहा है, फिफ्टी के जी। इसमें से किसी और जगह पे इसको यूज किया गया है, और कितना यूज किया गया है, ट्वेंटी एट के जी सेवन हंड्रेड ग्राम। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, how much ghee is left in the container. बेटा यहाँ वर्ड लिखा है left, how much ghee is left in the container, यानी कि इस कंटेनर में कितना घी बच गया। यानी अगर ट्वेंटी एट के जी सेवन हंड्रेड ग्राम बाहर आया तो अब अंदर रिमेनिंग कितना बचा। ओके, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे, सब्ट्रैक्शन का ऑपरेशन लगाएँगे, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया है लेफ्ट। स्टूडेंट सबसे पहले स्टेटमेंट देखिए बेटा कैसे लिखेंगे। Total ghee in the container, यानी कितना घी था, क्वांटिटी कितनी थी, फिफ्टी के जी, लेकिन ग्राम तो कुछ भी नहीं था, तो यहाँ पे हमने जीरो जीरो लगा दिया।
Okay, ghee used कितना यूज हुआ? 28 केजी और 700 ग्राम। Now ghee left in the container, अब कितना बचा वो माइनस करके पता चलेगा। अब आप ये देखिए ये जीरो जीरो है, इसमें से हम 700 को माइनस नहीं कर सकते। हम क्या करेंगे, 50 में से एक बोरो ले लेंगे। जब हम बोरो लेंगे तो 1 बोरो नहीं होगा, वो 1000 ग्राम बोरो होगा। ओके, तो 1000 में से हमने क्या करना है, 700 को माइनस करना है and we get 300 gram. Minus तो आप इजीली कर सकते हैं, 49 में से 28 जाएगा। Okay, so student likewise you have to do the question. अब मैं आपको कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन देती हूँ।